नमस्कार, प्रस्तुत है महादेवी बर्माद्वारा लिखी हुई कहानी बिंदा भीट सी आँखों बाली उस दुर्बल छोटी और अपने ही आप में सिम्टी सी बालिका पर दृष्टी डालकर मैंने सामने बैठे सज्जन को उनका भरा हुआ प्रिवेश पत्र लोटाते हुए कहा आपने आयू ठीक नहीं भरी है ठीक कर दीजिए नहीं तो पीछे कठिनाई पड़ेगी नहीं यह तो गत अशार में चौदे की हो चुकी सुनकर मैंने कुछ बिस्मित भाव से अपनी उस भावी बिध्यार्थिनी को अच्छी तरह देखा जो नौ वर्षिय वालिका की सरल चंचलता से शोन्य थी और चौदे वर्षिय किशोरी के सलज उत्सा से अपरिचित उसकी माता के संबन में मेरी जिग्यासा स्वगत न रहकर इस पष्ट प्रशन ही भन गई होगी क्योंकि दूसरी और से कुछ कुंठित उत्तर मिला मेरी दूसरी पत्नी है और आप तो जानती ही होगी और उनके बाके को अदसना ही छोड़का मेरा मन इस मृतियों की चित्र शाला में दो योगों से अधिक समय की भूल की नीचे दवे बिंदा या बिंदे सुरी के धुनले चित्र पर उंगली रखकर कहने लगा ग्यात है अवश्य ग्यात है बिंदा मेरी उस समय की बाले सकी थी जब मैंने जीवन और मृत्यु का अमिट अंतर जान नहीं पाया था अपने नाना और दादी के स्वर्ग गमन की चर्चा सुनकर मैं बहुत गंभीर मुक और आश्वस्त भाव से घर बर को सुचना दे चुकी थी कि जब मेरा सिर कपड़े रखने की अलमारी को चूने लगेगा तब मैं निश्य ही एक बार उनको देखने जाऊंगी न मेरे इस पुन्य संकल्प का विरोध करने की किसी को इच्छा हुई और न मैंने एक बार मर कर कभी न लोट सकने का नियम जानना ऐसी दशा में छोटे छोटे असमर्थ बच्चों को छोड़कर मर जाने वाली मा की कल्पना मेरी बुद्धी में कहां ठहरती मेरा संसार का अनुभग भी बहुत संक्षिप्ट सा था अग्याना वस्था से मेरा साथ देने वाली सफीद कुटी सीलियों के नीचे वाली अंधेरी कोटरी में आँख मुदे पड़े रहने वाले बच्चों की इतनी सतर्क पहरेदार हो उटती थी कि उसका गुर्राना मेरी सारी ममता भरी मैत्री पर पानी फिर दिता था भूरी पूसी भी अपने चुहे जैसे निहा सहाए बच्चों को तीखे पैने दांतों में ऐसी कोमलता से दवा कर कभी लाती कभी ले जाती थी कि उनके कहीं एक दांत भी न चुप पाता था में मकोड़ों को भी मैं अनेक बार देख चुकी थी बच्छिया को हटाते हुए ही रमा रमा का घर भर को ये दुखत समाचा सुनाने वाली अपनी श्यामा गाई की ब्याकुलता भी मिससे छिपी न थी एक बच्चे को कंदे से चिपकाए और एक उंगली पकड़े हुए जो भी कारें द्वार द्वार फिरती थी वह भी तो बच्चों के लिए ही कुछ ना कुछ मांगती रहती थी अते मैंने निश्चित रुप से समझ लिया था कि संसार का सारा कारोबार बच्चों को खिलाने पिलाने सुलाने आदी के लिए ही हो रहा है और इस महत्पूं कर्तब में भूलना होने देनी का काम मा नामधारी जीवों को सौपा गया है। में की मोटी लकीर सा सिंदूर, 19-30 आखों में काले डोरे के समान लगने वाला काजल, चमकीले करण फोल, गले की माला, नगदार रंग बिरंगी चोड़ियां और घुंगरुदार बिचुए मुझे बहुत भाते थे, क्योंकि यह सब अलंकार उन्हें गुडिया की समानता दे देते थे, यह सब तो ठीक था, पर उनका व्यवाहर बिचितर सा जान पड़ता था, सरदी की दिनों में जब हमें धूप निकलने पर जगाया जाता था, गर्म पानी से हाथ मूँ धुला कर मौजे जूते और उनी कपड़ों से सजाया जाता था, और मना मना कर गुन-गुन के समान इसने का प्रदर्शन भी समझ सकती थी, परंत उसकी शब्दावली परिचित होने के कारण ही कुछ उल्जन पैदा करने वाली थी, उठती है या आऊं, बैल के से दीदे क्या निकाल रही है, मोहन का दूद कब गरम होगा, अभागी मरती भी नहीं, आदी बाक्यों म जो कठोरता की धारा बहती रहती थी, उसे मेरा अबोध मन भी जान ही लेता था, कभी कभी जब मैं उपर की छट पर जाकर उस घर की कथा समझने का प्रयास करती, तब मुझे मैली धोती लपेटी हुए बिंदा ही आंगन में चोके, तक फिरकनी सी नाश्ती दिखाई दीती उसका कभी जाडू देना, कभी आग जलाना, कभी आंगन के नल से कलसी में पानी लाना, कभी नई अम्मा को दूद का कटोरा देने जाना, मुझे बाजीगर के तमाशा जैसे लगता था, क्योंकि मेरे लिए तो सब कारे असंभव से थे, पर जब उस बिसमित कर देने वाले कौतुक की अपेक्षा कर, पंडितायन चाची का कठोर्स और गूंजने लगता, जिसमें कभी कभी पंडित जी की घुर्दकी का पुट भी रहता था, तब न जाने किस दुखी चाया मुझे घेरने लगती थी, जिसकी सुशीलता का उधारन देकर मेरे नटखट पन को रोक जाता था, वहीं बिंदा घर में चुपके चुपके कौनसा नटखट पन करती रहती है, इसे बहुत प्रियतने करके भी मैं समझ न पाती थी, मैं एक भी काम नहीं करती थी और रात दिन उधम मचाती रहती, पर मुझे तो माने ना मर जाने की धमकी दी और ना आखे निकाल लेने का भै दिखाया, एक बार मा ने पूछा भी, क्या पंडिता इन चाची तुम्री तरह नहीं है, माने मेरी बात का अर्थ कितना समझा यह तो पता नहीं, उनके संग्शित हैं, से न बिंद्या की समस्या का समाधान हो सका, और न मेरी उल्जन सुलजपाई, बिंदा मु लड़ी के उपर चड़ी हुई जिल्ली के समान, पतले चर्म से मड़े और भीतर की हरी हरी नसों की जलक देने वाले, उसके दुबले हाथ पेढ़ना जाने किस अग्यात भै से अवसन रहते थे, कहीं से कुछ आहट होते ही, उसका विचित्र रूप से चौक पढ़ना, और पंडिताइन चाची का स्वर कान में पढ़ते ही, उसके सारे शरीर का थरथरा उठना मेरे विचमे को बड़ा ही नहीं देता था, अपितु से भै में बदल देता था, और विंदा की आँखों में मुझे पिंजड़े में बंद चुड़िया की याद दिलाती थी, एक बार जब दो तीन करके तारे गिंते गिंते उसने एक चंकीले तारी की और उंगली उठा कर कहा, वह रही मेरी अम्मा, तब तो मेरे आश्चरे का ठिकाना न रहा, क्या सबकी अम्मा तारों में होती हैं, और एक घर में, पूछने पर बिंदा ने अपने ग्यान कोश मैंसे कुछ चिकन मुझे दिये, और तम मैंने समझा कि जिस अम्मा को इश्वर बुला लेता है, वह तारा बन कर उपर से बच्चों को देखती रहती है, और जो बहुत सजधच से घर में आती है, वह बिंदा की नई अम्मा जैसी होती है, मेरी बुद्धी सहज ही पराजय सुईकार करन नहीं जानती, इसी से मैंने सोच कर कहा, तुम नई अम्मा को पुरानी अम्मा क्यों नहीं कहती है, फिर वे न नई रहेंगी और न डाटेंगी, बिंदा को मेरा उपाई कुछ जचा नहीं, क्योंकि वह तो अपनी पुरानी अम्मा को खुली पालकी में लेट कर जाते और न असी रात को मैंने मां से बहुत ही अनुनय पूरवक कहा, तुम कभी तारा न बनना, चाए भगवान कितना ही चमकीला तारा बनावें, मां बिचारी मेरी विचित्र मुद्रा पर विसमित होकर कुछ बोल भी न पाई थी, कि मैंने अकुंठित भाव से अपना आशा प्रकर क कर दिया, नहीं तो पंडिताइन चाची जैसी नई अम्मा पालकी में बैट कर जाएगी, और फिर मेरा दूद, बिस्कित, जलेवी सब बंद हो जाएगी, और मुझे बिंदा बनना पड़ेगा, मां का उतता है तो मुझे इसमरण नहीं, पर इतना याद है, कि उस रात उसक जित हो चुकी थी, गर्मी की दो पहर में मैंने बिंदा को आंगन की जलती धरती पर बार बार पैर उठाते, रखते हुए घंटों खड़े देखा, चौके के खंबे से दिन भर बंधा पाया था, और भूस से मुर्जाय मुख के साथ, पहरों नई अम्मा और खटोले में सो घंगराला बाल निकलने पर भी दंड बिंदा को मिलता, उसके छोटे-छोटे हातों से धुल न सकने वाले उलजे बैतरीन बाल भी अपने स्वभाविक भूरे पनों कोमलता के कारण मुझे बड़े अच्छे लगते थे, जब पंडेताइन चाची की कैची ने उन्हें कोड कोड़े के धेर पर बिखरा कर उनके इस्थान को पिल्ली की काली धारियों जैसे रेखाओं से भढ़ दिया, तो मुझे रुलाई आने लगी, पर बिंदा ऐसी बैठी रही, मानो सिर और बाल दौनों नई अम्मा के ही हो, और एक दिन याद आता है, चूले पर चड़ाया द दूद उफना जा रहा था, बिंदाने नन्ने नन्ने हातों से दूद की पतिली उतारी अवश्य, पर वो उसकी उंगलियों से छूट कर गिर पड़ी, खौलते दूद से जले पैरों के साथ दरबाजी पर खड़ी बिंदा का रोना देख में हत बुद्धी सी हो रही, पंड तो मेरे लिए सब कुछ रहस्य मैं हो उठा, उसे में अपने घर में खीच लाई अवश्य, पर न ऊपर के खंड में मा के पास ले जा सकी और न छिपाने का इस्थान खोज सकी, इतने में दीवारें लांग कर आने वाले पंडिताइन चाची के उग्रुस्वर ने भैसे हमा पर बिंदा अपने जले पेरों को घास में छिपाए और दौनों ठंडे हातों से मेरा हाथ दबाए ऐसी बैटी थी, मानो घास का चुपता हुआ धेर रेस में पिछोना बन गया हो। अपने विशेश संदेश बाहक के साथ उसे घर बिजवा दिया, तब उसकी क्या दशा हुई ये बताना कठिन है, पर इतना तो मैं जानती हूँ कि पंडिताइन चाची के नयाए विधान में नक्षमा का इस्थान था ना अपील कादिकार। क्या भी मुझसे नहीं मिल सकती? पूचने पर वा मुँ में कपड़ा ठुसकर हसी रोकने लगी। जब मेरे मन का कोई समाधान न हो सका, तब मैं एक दिन दो पहल को सभी की आँख बचा कर बिंदा के घर पहुँची। नीचे के सुनसान खंड में बिंदा अकेली एक खाट पर पड़ी थी, आँखे गड़े में धस गई थी, मुख दानों से भर कर न जाने कैसा हो गया था। और मैली सी चादर के नीचे छिपा शरीत बिचोने से भिन नहीं नहीं जान पड़ता था। डॉक्टर दवा की शीशियां सेर पर हाथ फेट वी मा और बिचोने के चारों चकर काटते हुए बाबुजी के बिना भी बीमारी का स्तित्तु है यह मैं नहीं जानती थी। इसी से उस अकेली बिंदा के पास खड़ी होकर मैं चकित सी चारों ओर देखती रह गई। बिंदा ने ही कुछ संकेत और कुछ अइस पश्ट शब्दों में बताया कि नई अम्मा मोहन के साथ उपरी खंड में रहती हैं शायद चीचक के डर से। सबेरे शाम बरौनी आकर उसका काम कर जाती है। उसके बाद फिर बिंदा को मिलन असंभब न हो सका। क्योंकि मेरे इस आग्या उलंगन से मा बहुत चिंतित हो उठी थी। एक दिन सबेरे ही रुकईया ने उनसे न जाने क्या कहा कि वे रामाड बंद कर बार बार आँखे पोंचती हुई बिंदा के घर चल दी। जाते जाते वे मुझे बाहर ने निकलने का आदिश देना नह भूली थी। इसी से इधर उधर से जाक कर देखना आवश्यक हो गया। रुकईया मेरे लिए त्रिकाल दर्शी से कम न थी। परंतुवा विशेश अनुने बिनए के बिना कुछ बताती ही नहीं थी। और उससे अनुने बिना करना मेरे आत्म सम्मान के विरुद्ध अत्य खिडकी से जाक कर में बिन्दा के दर्वाजे पर जमा हुए आदमियों के अत्रिक्त और कुछ मीना देख सकी। और इस प्रका की भीर से बिवाह और बरात का जो संबन्ध है उसे में जानती थी। तब कि उस घर में बिवाह हो रहा है। और हो रहा है तो किसका। यही सोच बिचार कर मैं इस परिणाम तक पहुची कि बिन्दा का विवाह हो रहा है और उसने मुझे बुलाया तक नहीं। इस अपमान से आहत मेरा मन सब गुणियां को साक्षी बना कर बिन्दा को किसी भी शुब कारे में न बुलाने की प्रतिक्या करने लगा। कई दिन से में प्राया चमकीले तारे के आसपास फैले छोटे छोटे तारों में बिन्दा को ढूपती रहती पर इतनी दूर से पहचानना क्या संभव था। तब से कितना समय बीच चुका है पर बिन्दा और उसकी नई अम्मा की कहानी शेष नहीं हुई कभी हो सकेगी या नहीं इ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अपने सुझा मुझे कमेंट बॉक्स में साजा करें धन्यवाद